नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज की। जैसे क्वार्टर थ्री के रिजल्ट की अपनी सीरीज चली तो उसके अंदर sangam India Ltd का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट कल के डेट में आया था। कल बाईस जनवरी थी, आज है तेईस जनवरी और सुबह के ग्यारह बज के तीस मिनट हो रहे हैं। मार्केट ऑफ रहेगा क्योंकि वीकली ऑफ है। कल जब मार्केट ओपन हो sangam India Ltd के अंदर आपको तेजी देखने को मिलेगी। तेजी की वजह क्या है, इसका क्वार्टर थ्री का जो रिजल्ट आया बहुत अल्टीमेट देखने को मिल रहा है हम लोगों को। अब यहाँ से कैसे रहेगा इसका टारगेट, उसके बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आप अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए Sangam India Ltd basically company है, टेक्सटाइल सेक्टर की कंपनी है। ज़्यादा आपको एक्सप्लेन करने की जरूरत है नहीं। देखिए यान के यान प्रोडक्शन के अंदर है, फैब्रिक के अंदर है, डेनिम के अंदर है, ठीक है ना, और सेमलेस गारमेंट्स के अंदर, पावर के अंदर है। तीन से चार सेगमेंट के अंदर कंपनी है, ठीक है। तो बेसिकली इंडस्ट्री का काम क्या है इस सेक्टर, बेसिकली इनका मेन वर्जर जो मेन सेगमेंट है वो है टेक्सटाइल। और आप इनको देख ही सकते हैं, इन लोगों को, इन लोगों को जानते ही होंगे आप। तो बेसिकली समझते हैं यार्न और टेक्सटाइल फैब्रिक। और बाकी आप देखेंगे कि ये राजस्थान बेस्ड कंपनी है। दूसरा कि जो टेक्सटाइल सेक्टर की जो तेजी देखने को मिली है हर, यानी कि अभी तक जितने भी टेक्सटाइल सेक्टर में जो जो कंपनी उनके रिजल्ट अल्टीमेट देखने को मिले हैं और सारे शेयरों में तेजी अलग ही देखने को मिल रही है। और पीएलआई स्कीम का जो सपोर्ट मिला है टेक्सटाइल सेक्टर को, तो उससे बहुत अलग ही अलग ही व्यू बन चुका है इस टाइम पर मार्केट का। और आने वाले टाइम पे कैसा व्यू रहने वाला है उसके बारे में हम समय समय पर बात करते रहते हैं। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो चलिए चलते हैं इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट कैसा है उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए इसका कल, कल इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया था बाईस जनवरी दो हज़ार एक। तो sangam India Ltd का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया था। तो कल इनका चार बजे शाम को निकल के आउटकम निकल के रिजल्ट के अंदर किसी तरह की डिविडेंड डील नहीं हुई है। चलिए चलते हैं इनके अर्निंग के ऊपर बात करते हैं मोटा मोटा। तो देखिए इनकी जो इस क्वार्टर में अर्निंग्स आई है वो आई है लैक्स के अंदर, ये देख सकते हैं आप। तो इस क्वार्टर में टोटल अर्निंग आई है इनकी चौंसठ हज़ार आठ सौ छिहत्तर लाख, चौंसठ चौंसठ हज़ार आठ सौ छिहत्तर लाख की। और लास्ट क्वार्टर सेल थी तिरसठ हज़ार आठ सौ चौरासी लाख, आठ सौ चौवालीस लाख की। तो लास्ट क्वार्टर से इस क्वार्टर में सेल में इजाफा देखने को मिला हमारे को, हमारे को सीधा सीधा एक हज़ार लाख का मोटा मोटा, एक हज़ार लाख का मोटा मोटा प्रॉफिट देखने को मिल रहा है हमारे को। और last quarter last year sale थी चौवालीस हज़ार चौवालीस हज़ार बयालीस लाख की, चौवालीस हज़ार बयालीस लाख के बढ़ के चौंसठ हज़ार आठ सौ छिहत्तर हो गई है। तो ये सेल में देखिए आप बहुत ही डिफरेंशियल देखने को मिला आपको ईयर ईयर वाई और क्वार्टर क्वार्टर वाई भी। अब एक्सपेंस की बात करेंगे तो एक्सपेंस है इस क्वार्टर में इसका उनसठ हज़ार नौ सौ सत्तानवे लाख का, और लास्ट क्वार्टर में उनसठ हज़ार एक सौ सत्तर लाख का, और लास्ट ईयर था बयालीस हज़ार आठ सौ उनचास लाख का। तो ये ईयर क्वार्टर क्वार्टर भी सेल में अच्छा खासा इजाफा देखने को मिल रहा है, ये भी बहुत अच्छा इंडिकेशन है। अब चलते चलते इसके ऑपरेशन प्रॉफिट की बात करेंगे तो इस क्वार्टर में ऑपरेशन प्रॉफिट आया है चार हज़ार आठ सौ उन्यासी लाख का, लास्ट क्वार्टर में था चार हज़ार छः सौ चौहत्तर लाख का और लास्ट ईयर था एक हज़ार दो सौ तैंतीस लाख का। तो ईयर ईयर क्वार्टर क्वार्टर भी सेल में अच्छी खासी इजाफा देखने को मिल रहा है हमारे को। तो ये भी बहुत अच्छा है कि भैया हमारे को operation profit year year quarter quarter भी अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली है और थ्री टाइम्स ग्रोथ देखने को मिली है ऑपरेशन प्रॉफिट के अंदर ईयर ईयर में। देखेंगे आप अच्छा खासा मुनाफा हुआ कंपनी को, यानी कि एक हज़ार दो सौ तैंतीस से बढ़ के चार हज़ार आठ सौ उन्यासी हो गया है। ये बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है। अब चलते हैं इसके नेट प्रॉफिट की बात करें तो इस क्वार्टर में इसको नेट प्रॉफिट हुआ है पैंतालीस हज़ार पाँच चार हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस लाख का और लास्ट क्वार्टर में था तीन हज़ार सैंतालीस का। क्वार्टर क्वार्टर वाइज थोड़ा सा डाउनफॉल देखने को मिला है, बट नहीं क्वार्टर क्वार्टर में बढ़त देखने को मिली है। देखिए तीन हज़ार सैंतालीस से बढ़ के पैंतालीस पैंतालीस अट्ठाईस हुआ है, तो चार हज़ार आठ चार हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस इस क्वार्टर में बहुत अच्छी बढ़त देखने को मिली है हमारे को नेट प्रॉफिट के अंदर, यानी मोटा मोटा आपको पैंतालीस पंद्रह सौ पंद्रह सौ लाख का प्रॉफिट देखने को मिला है। और लास्ट क्वार्टर तो क्वार्टर क्वार्टर वाइज तो बहुत डिफरेंस देखने को मिला है, यानी कि आठ सौ नौ लाख से बढ़ के चार हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस लाख हुआ है, यानी बहुत बड़ा डिफरेंस देखने को मिला प्रॉफिट के अंदर। अर्निंग यानी कि अर्निंग्स के साथ साथ इसका जो प्रॉफिट आया बहुत अमुंदा है, बहुत अल्टीमेट देखने को मिल रहा है हमारे को। आठ सौ से लेके सीधा चार साढ़े चार हज़ार पहुंचना बहुत बड़ी बात होती है। और ईपीएस की बात करेंगे तो ईपीएस में आया है दस दस जीरो पाँच आया इस क्वार्टर में और लास्ट क्वार्टर में छः छियासी छः छः पॉइंट छियासी था और लास्ट ईयर वन पॉइंट नब्बे था। देखिए लास्ट यानी पूरा नाइन टाइम्स बढ़त देखने को मिली हमें ईपीएस के अंदर ईयर ईयर वाई। तो ईयर ईयर वाई तो बहुत अमुंदा यानी बहुत अल्टीमेट रिजल्ट देखने को मिल रहा है। क्वार्टर क्वार्टर वाई बहुत अल्टीमेट रिजल्ट देखने को मिल रहा है। और रिजल्ट का इंपैक्ट आपको मंडे को कैसे रहेगा, अभी कंपनी ने किसी तरह की डिविडेंड डील नहीं दी है, किसी तरह कुछ नहीं देखने को मिल रहा है। बाकी जो रिजल्ट है, जो उनकी अर्निंग है, अर्निंग के साथ जो कंपनी ने प्रॉफिट कमाया इस, इस सीजन इस क्वार्टर के सीरीज के अंदर बहुत अल्टीमेट है। कल से इसमें तेजी देखने को मिलेगी, तेजी अब कितनी जाएगी वो थोड़ी देर में बात करते हैं। तो चलिए चलते हैं इसका मार्केट Nse Bse पे दोनों पे संगम। अब इसका मार्केट कैप हो गया एक हज़ार सात सौ सत्रह करोड़ रुपए का, स्टॉक पी चला फोर पॉइंट टू का, stock return of equity four point forty percent का हो गया, बुक वैल्यू इसकी एक सौ अड़तीस की है और रिटर्न ऑफ इक्विटी इसके वन पॉइंट ट्वेंटी सेवन परसेंट है। डिविडेंड इसने अभी तक कंपनी ने दिया जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव परसेंट के हिसाब से, फेस वैल्यू इसकी दस रुपये की है। बस कंपनी क्वार्टर क्वार्टर में रिजल्ट अच्छे दे रही है, कंपनी ने डिविडेंड मेंटेन रखा अपना फोर्टी फाइव पॉइंट ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से। अब इसके अंदर और कुछ तो है नहीं। अब इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं थोड़ा सा। देखिए इस क्वार्टर में तिमाही में शेयर होल्डिंग पैटर्न है प्रमोटर की लास्ट क्वार्टर की सेम ही है इकसठ पॉइंट फोर्टी फाइव और सबसे अच्छा इंडिकेशन है डी एफ I ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई जीरो जीरो वन से बढ़ के जीरो पॉइंट एटी टू, ये भी बहुत अच्छा इंडिकेशन है। और डी एस ने अपनी होल्डिंग घटाई है जीरो पॉइंट ट्वेल्व से ट्वेंटी टू से घट के जीरो जीरो पॉइंट टू कर दी है।
और प्रमोटर की पब्लिक की होल्डिंग 37.71 हो गई, सबसे अच्छा इंडिकेशन है। प्रमोट एफ I ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई, ये भी बहुत अच्छा इंडिकेशन है। देखिए अब रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट एकदम आउट परफॉर्मिंग देखने को मिला है। कंपनी के अनुमान से ज़्यादा कंपनी ने अपनी रेवेन्यू सेल और कंपनी ने अच्छा खासा अपना प्रॉफिट अर्न करा है। कंपनी का कर्जे से कम हो रही है धीरे धीरे और ईपीएस में बहुत बड़ी बढ़त देखने को मिल रही है हमारे को। तो रिजल्ट का व्यू बहुत अल्टीमेट है। देखिए रिजल्ट तो मैं आपको पूरा डीपली भी एनालाइज करूंगा तो बहुत टाइम लग जाएगा। मेरा मानना होता है कि शॉर्ट टाइम के अंदर आपको अच्छी नॉलेज देना, यानी कि मोटा मोटा और फिगर देता हूँ कि आपको समझ आ जाए कंपनी का परफॉर्मिंग कैसा रहा है, इसमें कितना इन्वेस्ट करना है, कैसे इन्वेस्ट करना है, उसके पर्पज से हम लोग वीडियो बनाते हैं। अदरवाइज एक्सप्लेन करने के लिए तो तीन घंटे भी कम पड़ेंगे, इतना लेंथी वीडियो को, को, कोई नहीं देखता है। तो चलिए चलते हैं इसका क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के बाद अब कैसा रहेगा आउट परफॉर्म आगे का। तो चलिए, तो देखिए फ्राइडे के दिन भी ये डेढ़ परसेंट तेजी के साथ ये बंद हुआ है। ओपन होता तीन सौ पिचासी रुपये तीस पैसे का हाई मारा चार सौ चार रुपये का, लो मारा तीन सौ पिचासी रुपये तीस पैसे का, फिफ्टी टू हाई है इसका चार सौ सत्रह रुपये चालीस पैसे का, फिफ्टी टू लो है इकहत्तर रुपये दस पैसे का। पाँच दिन के अंदर भी इसने माइनस में दो परसेंट रिटर्न दिए। वन मंथ के अंदर इसने अड़तीस परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। सिक्स मंथ के अंदर दो सौ दस परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। ईयर टू डेट के अंदर इसने तीन परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। कब से कंपनी है? उन्नीस सौ चौरासी से कंपनी है, टेक्सटाइल सेक्टर में। अब चलिए चलते हैं इसका रिजल्ट का इंपैक्ट कैसे देखने को मिला। देखिए हम चल रहे हैं अभी इस टाइम पे लाइफ टाइम हाई पर चल रहा है शेयर में। देखिए आप किस तरह से तेजी है, डेली चार्ट पे इंडिकेशन अलग ही देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे देखिए करेक्टिव के बाद ये फिर से अप ट्रेंड की तरफ गया था। देखिए ये इस एरिया के बाद से करेक्शन में गया था, फिर से करेक्शन की तरफ है और शेयर अभी भी अपने हंड्रेड डेज, वन फिफ्टी डेज और टू हंड्रेड एम ए के ऊपर ही चल रहा है और ट्वेंटी वन डेज के एम एस के ऊपर ही चल रहा है और आर एस आई अभी भी हमारा सिक्सटी फाइव का वो है। तो देखिए इंडिकेशन काफ़ी तेज है। और कल के दिन जो ये बंद हुआ है, इन्वर्टेड हैमर कैंडल बना के बंद हुआ। देखिए हैमर का क्लोज भी अपर की साइड है तो ये तेजी को इंडिकेशन देता है। अगर इसमें अभी भी बाय करना चाहते हो तीन सौ चौहत्तर रुपये के स्टॉप लॉस से बाय करिए, बट मुझे यहाँ से लगता है यहाँ से जो पहला टारगेट आएगा चार सौ बीस रुपये का, दूसरा टारगेट है साढ़े चार सौ रुपये का। ये अपना फिफ्टी टू हाई तोड़ेगा। पहला टारगेट चार सौ बीस का, दूसरा टारगेट साढ़े चार सौ रुपये, क्योंकि हडल यहाँ पे फिफ्टी टू हाई है तो वो तोड़ेगा पहला, तो चार सौ बारह का फिफ्टी टू हाई तो ईजिली तोड़ देगा। अब ये पहला टारगेट आएगा इसमें चार सौ बीस का, दूसरा टारगेट साढ़े चार सौ रुपये। इन दो टारगेट बाय करिए, पैसा सा होल्ड रखिए। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.